मन्द पर विराजमान सभी वरिष्ट महानुभाव, उपस्तित, भाईयों और बहनों, साइन राम, कोई कैजे ने मारा काम सरल कर दिया, कि आप किसी के नाम बोलने नहीं है, उन्दा कभी चिंता रहती है, किसी का अध्राब छुट जाता है, कोई कैजे का सुपर फास्ट, एक्सप्रेस की तरह भाशन सुन लिया आप ले, कि अभी रमान सिंग भाणन कर रहा है कि, छे बजे निकले हैं मोदी जी, संडे होलीडे होता है, तो मेरे लिए रियल साइज में होलीडे होता है, मैं होलीडे के समझ में कहा दो, पवित्र दिवस, सारे काम जितने कर सकते हैं करना चाहिए, और मैं जब शाम को बिस्तर पे जाओंगा, तब तक पांच राज्यों का आज, मेरा दोरा हो गया होगा, दिल्ली से चला हूँ, छतिस गट आया हूँ, यहां से उडिसा जाओंगा, उडिसा से पच्चे मंगाल जाओंगा और फिर वहां से उत्तर प्रदेश जार करके सो जाओंगा, जन्ता जनारदन जब कोई जिम्मेवारी देती हैं, तो उसको पूरे मनोयोग से पूर्ण करने का प्रयास करना चाहिए, और हर किसी ने कोशिश करनी चाहिए, आज यहां मुझे साहिबाबा की पतिमा का लुकारपन करने का अफसर मिला, यह अस्पताल गरीबों की निश्रवन के सेवा करने का काम करती हैं, खास करके बालकों के रदे के अपरिशन जो लोग पूर्ट परटी गए होंगे, वहां भी एक बहुत बड़ा अस्पताल, और साहिबाबा का जो सामाजिक काम था, उस सुपकर लोगों का बहुत कम ध्यान जाता है, चबतकारों की चर्चा बहुत होती है, लेकिन उनों ने जो पानी में काम किया है, शिक्षा में काम किया है, स्वास्त में जो काम किया है, कि यह सच्पुज में बहुत प्रेरख है एक भी चमतकार की चर्चा न करे तो भी यह काम अपने आप में बहुत बड़ा चमतकार है तो मैं बाबा के इस महान सामाजिक कामों को प्रणाम करता हूँ आज यहां एक नई नीती का प्रारूप आपके सामने प्रस्तूत किया गया इनोवेशन एन एंटर्प्रेनर्शिप के समिज में मैं रमन सिंग जी उनकी सरकार को बढ़ाई देता हूँ कि उन्हों ने इस दिशा में सोचा और सरकार क्या करेगी क्या कर सकती है लोगों को क्या करना चाहिए सरकार और लोगों मिल करके क्या कर सकते है इसका इसमें एक खाका है दुनिया में पिछले पचास वर्स में जिन देशों ने प्रगति की है अगर उसकी तरब हम नजर करें तो ध्यान में आता है कुन देशों की प्रगति के मूल में एक बात है इनोवेशन अनेक नई चीजें वो लेकर के आए अनेक नई कलपना के नेकर के आए जिसको दुनिया ने स्विकार किया और वो इनोवेशन समाज हितकारी बना लेकिन उस राष्ट्र के लिए आर्थिक उन्नतिका कारण बन गया और इनोवेशन नहीं होता है तो एक ठहराव आ जाता है गुरुकावट आ जाती है जीवन समाज का एक सहज स्वभाव होना चाहिए कि वो युगानुकुल परिवर्तन करता रहे आविशकार की परंपरा निभाए रखे और नए नए आविशकारों को समाज उपयोगी जन उपयोगी कैसे बनाए उद्धिशा में प्रयास करें एंट्रप्रेंडर्सीब हमारे देश पैसर प्रतिशत जहां पर नवजमान है डेमोग्राफिक डिमिडन यह भारत के एक बहुत बड़ी शक्ती के रुप में दुनिया देख रहा है लेकिन अगर हम इस डिमोग्राफिक डिमिडन के सिरफ माला जबते रहेंगे कि हमारे पास 65 प्रतिशत जनसंग्या 35 साल से कवम उमर की है तो बात बनने वाली नहीं है यह 65 प्रतिशत जनसंग्या उसके हाथों में उनर हो अपना कौशल लिए दिखाने के लिए आर्थिक ववस्ता का प्रबंदन हो सरकार की नीतियां ऐसे चोटे चोटे उद्यमकारों को पुद्शाइद करने वाली हो हमारे युवा जॉब सीकर से जॉब क्रियेटर बने वो खुद नौकरी खोजने के बजाए मैं दो-चार लोगों को नौकरी दूँगा यह सपने लेकर के काम करें और यह एक माहौल देश में बन सकता है सरकार ने जो योजना बनाई है वो सारी योजना इन बातों को बल देती है ग्रेजुएट होना सर्टिपुएट लेकर के दरदर फटकते रहना यह मेरे देश के युवा की जिंदगी नहीं हो सकती है मेरे देश की युवा की जिंदगी उसके सपनों को साकार करने के लिए अनुकुल माहोल बनाने करके उस सपनों को पूरा करने वाली होनी चाहिए और उस दिशाने सरकार के एक के बाद एक कदम उस स्थीतियों को प्राप्त करने के लिए है Skill development देश के नौजवानों को हुन्नर का आउसर देता है मुद्रा योज्रा ऐसे नए entrepreneur है और पुराने भी है जो विस्तार करना चाहते है उनके लिए है विधावट कोई गारंटी देश के सामाने लोग जो कभी बैंक के दरवाजे तक जा नहीं सकते थे शाहवकार दिन को लूटते थे व्याज बेसुमार होता था और कभी कभी उसे गाउँ छोड़के भागना पड़ता था या संसार छोड़के चला जाना पड़ता था को गिर्वी रखना पड़ता है मुद्रा योज्रा के तहर पचास जार से लेकर के दस लाग तक विधाउट गारंटी ऐसे लोगों को पैसा दर्य का प्रबंध शुरू कर दिया है अब तक दो करोड लोगों को राशी दे दी गई है और करीब करीब एक लाग करोड से ज्याद को दे, दो को दे, चार को दे लेकिन इसी से काम बढ़ने वाला है और इसलिए दुनिया में प्रचलीत माननेता रही है कि आर्थिक विकास के लिए एक प्राइवेट सेक्टर, दूसरा पब्लिक सेक्टर, यानि गवर्मेंट के प्येस्विज होंगे यां कॉर्परेट हाउ होंगे, भारक जैंसे देश में थीसरी वीधा की आवर्च सकता है, उस थीसरी वीधा पर में बल दे रहा हूँ और वो है पर्स्नल Сक्टर, प्रावेट सेक्टर का अपना उप्योग है, प स्कीनल सेक्टर जहां हर व्यंक्ती एक एंटर्पेटर बने और यह जो नीती लेकर सब्सक्राइब कर दो करोड़ लोगों को मदद मिली है उसमें करीब करीब सतर प्रतीशत सब्सक्राइब कर दो कि अधिया जो तो जो इस नीतियों को लेकर गें शत्रीश गड़ाय मैं मानता हूं उसके साथ जुड़ करके यह दोनों की शक्ति काम आएगी और आप केंदर सरकार और राच्री सरकार की शक्ति मिलती है तो फिर तेजी बहुत बढ़ जाती है और मुझे विश्वास है कि 36 गड़ के नवजवानों को उसका लाप बिलेगा आज प्रदानमंत्री आवास योजरा कभी आरंब हो रहा है देश की आजहादी कितने सालों के बाद पांच करोड परिवार ऐसे हैं जिन के लिए आवास निर्मान आवशक है करीब दो करोड शहरों में हैं तीन करोड गाउं में हैं और यह वो लोग हैं जो अपने बलबुते पर मकान बना पाएं वो संभव नहीं है ना उसके पाद जमीन है ना उसके पाद पैसे हैं विकास के लिए व्यवस्ताएं कभी कभी बहुत बड़ा रोल प्ले करती है गरीब से गरीब व्यक्ति होगा जुगी जोबरी में जीता होगा तो वो जीने के तरीके ऐसे ढूंड लेता है कि रात को सोने के लिए आता और दिन को फिर चला जाता है न उसका परिवार का माहौल बनता है न उसका व्यक्ति के सपने सचते हैं लेकिन अगर उसको एक छोटा सा मकान भी दिया जाए, वो पैसे भरने के लिए तयार होता है, लेकिन सरकार अगर मदद करे, बैंकर अगर मदद करे, पब्लिक प्रावेट पार्टर्सिब मोडल आगे पड़े, एक बार मकान हो जाता है तो उसका मन कर जाता है, कि महमान आते हैं तो घर में प्रवेश जहां होता है, तो पैर पहुचने के लिए भी कुछ रखना चाहिए, तो उसको लगता है कि लोग आते हैं, जुगी जुपड़ी में तो चलता सा, अब थोड़ा दरी बरी लाने पड़ेगी, थोड़ा पैसे बचाता है, अगले महीने, फिर थोड़े दीन हो जाते हैं, अब तो बच्चों ने पढ़ना चाहिए, तो बच्चों को पढ़ने के लिए सोचने लगता है, एक बार चार दिवारी आ जाती है, चो उसके सपनों में जान आ जाती है, और वो नई-ई-ईचीज़े करने लग जाता है, और इसलिए, यह ये प्रधान मंत्री आवास योजना इंस नहीं है यह उन दिवारों को खड़ी करने के लिए नहीं है जो किसी को जगाँ देंगे वो उन सपनों को जान भरने का एक बहुत बड़ा कारकम है जो हिंदुस्तान के गरीब से सिर्धिक को अपना और इंसान के संवान ने वक्ति के मन की एक इच्छा होती है कहीं भी वरता हो यार अपना गर ओ Алекс है हर किसी कि इच्छा रहती है लेकिन उस गरीच एफ्छा पूरी नहीं होती और कोई गरी मरने के बाद अपने बच्चों को विरासत में गरीबी देना नहीं चाहता है। गरीब से गरीब माबाब भी अपने बच्चों को गरीबी विरासत में देकर के जाना नहीं चाहता है। वो भी उसको कुछ देकर के जाना चाहता है। सरकार उने सपना देखा है। 2022 भारत की आज़ादी के 75 साल होंगे क्या अभी से देश का हर नागरीक देश की सभी सरगारें देश की सानिय स्वराज की सभी संस्ताएं जो जो भी सारवजनिक जीवन में अव्यक्तिक जीवन में सोचने वाले लोग हैं उन सब ने 2022 के लिए एक संक्तल को मन में लेना चाहिए कि 2022 जब देश की आज़ादी के 45 साल होंगे जिन महापुरुष्ण ने इस देश के आज़ादी के लिए बलिदान दिया जवानी जेलों में खपाई फांसी के फंदे पर लटक गए पीट पर पुलीस के दंडे खाए हम क्या दे सकते हैं उसका संकल्प हर देश वासी का होना चाहिए हम उनको कैसा भारत दें भारत की आज़ादी के दिवानों को आज़ादी के 75 साल पर कैसा भारत दें ये सपना देखना चाहिए हमने एक सपना देखा है कि जब आजाजी के 35 साल हो तब हिंदुस्तान के गरीब के गरीब को भी अपना घर हो 2022 तक पाँच करोड घर बनाने काम भाग बड़ा है मैं जानता हूँ मानो समसादन लगेंगे लेकिन इससे रोजगार भी बढ़ेगा सिमेंट भीकेगा लोहा भीकेगा मैसंस का काम करने वालों को काम मिलेगा इट माटी भठा चुना कलर काम सब करने वालों को काम मिलने वाला है देश के अंदर एक बहुत बड़ी आर्थिक प्रवर्ति वे भी देश की युवापढ़ी के काम आने वाली है जीवन में दनने वाला है और इसलिए उसकार कम आज यहां आरंभ हो रहा है पुरे देश में सभी सरकारे आगे आए जितना हो सके जल्दी अपने यहां जमीन के सबंद में जगाताय करें भारत सरकार इस काम को आगे बढ़ा निगले तयार है राज्योर पेंदर मिलकर के इस काम को करेंगे और देश के गरीब से गरीब को हम एक छट देंगे जिस छट के सहारे उसके सपनों को जान देंगे और जानदार सपनों से देश 2022 में नई उचाईओं को प्रांप्त करेगा इसी एक विश्वास के साथ मैं फिर एक बार रबन सिंग जी को उनकी टीम को बहुत बहुत शुकामनाई देता हूँ सिमान वेंक कया जी इस विभाग के मंत्री है दिन रात उन्होंने इस काम के पीछे लगे रहे हैं और मुझे विश्वास है कि सप्रासाकार होके रहेगा बहुत बहुत धन्यवाद